हेलो बच्चों, तो वेलकम बैक। अब हम लोग मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को स्टडी करने वाले हैं। तो इसकी शुरुआत हुई थी हैंस ओर्स्टेड की यही फेमस एक्सपेरिमेंट से। तो बच्चों, अ, हुआ क्या था कि हैंस ओर्स्टेड इलेक्ट्रिसिटी का एक्सपेरिमेंट बहुत सारा करते थे। तो उनके पास एक सिर्फ, अ, हमने एक स्टोरी बनाया है, एक अज्यूम किया हुआ स्टोरी है। तो मे बी उनके पास, हैंस ओर्स्टेड के पास एक, अ, कंपास था। और वैसे भी पहले जितने भी लोग होते थे जो साइंस, साइंस फील्ड से या नेविगेशन फील्ड से बिलोंग करते थे, ये सबके पास शौक का, जैसे आजकल हमारे पास सबके हाथों में क्या होता है, मोबाइल होता है, तो उन सबके पास उस वक्त पर एक कंपास होता था। तो आज का मोबाइल उस वक्त का कंपास से आप कंपेयर कर सकते हो। एक ऐसा इम्पॉर्टेंट डिवाइस था कंपास। कंपास होता क्या है, तो थोड़ा मैं आपको कंपास के बारे में बता दूं ताकि आप के आइडियाज़ जो है कंपास के बारे में वो क्लियर हो जाए। कंपास कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। तो ये हमारा एक कंपास है, ठीक है। ये एक इस तरह से एक हॉरिजॉन्टल, अ, वर्टिकल पाइवोटेड स्टैंड होता है और इसके ऊपर से एक इस तरह से एक मैग्नेटिक नीडल को रख दिया जाता है, बराबर। तो मैं ये हॉरिजॉन्टल करके दिखा दूँ, ऐसे ऐसे रखा जाता है। तो ये वाला जो पार्ट है वो नीडल रहता है, ये वाला पार्ट, और ये वाला पार्ट स्टैंड होता है, तो ऐसा होता है। और ये such in such a way that it is free to rotate. ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन ना, ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फ्री है, रोटेट करने के लिए फ्री है। इट कैन रोटेट एनीवेयर है, ये कहीं पर भी रोटेट कर सकता है, ऐसा स्टैंड पे रहता है। और it can, it is free to rotate in the horizontal plane. ये अपने हॉरिजॉन्टल प्लेन में रोटेट करने के लिए एकदम फ्री होता है। तो ऐसे ही होता है कौन, एक कंपास होता है। अब हमने मैग्नेटिज्म के बारे में एट्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा था कि भाई अगर हमने एक मैग्नेट लिया और उस मैग्नेट को हैंग कर दिया, रस्सी से बांध के एक स्टैंड से हैंग कर दिया, तो मैग्नेट कौन से डायरेक्शन में रेस्ट पर आता है? It always comes in the direction of north and south, बराबर। ये हमें पता है, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में वो हमेशा किसमें आएगा, रेस्ट पर आएगा, ठीक है। और फ्रीली, ये हमारा मैग्नेटिज्म का एक प्रॉपर्टी है, और फ्रीली पाइवोटेड, बराबर, magnet और freely subtended magnet will always come to rest in the north south direction, बराबर। ये होता है काहे के लिए होता है? तो ये अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड की वजह से होता है कि कोई भी मैग्नेट को अगर हमने फ्रीली लटका दिया, हैंग कर दिया, तो जब वो रेस्ट पर आएगा, घूमने के बाद, कितना भी घूमने के बाद जब वो रेस्ट पर आएगा तो उसका जो पॉइंट ऑफ डायरेक्शन होगा वो नॉर्थ साउथ होगा। तो लोग पहले इस मैग्नेट को यूज़ करते थे डायरेक्शन को फाइंड करने के लिए। कहीं पर भी रहेंगे, मैग्नेट रख दो, कंपास रख दो, वो कंपास का डायरेक्शन कौन से डायरेक्शन में रहेगा? नॉर्थ साउथ। तो लोगों को मालूम पड़ जाता था कि नॉर्थ किधर है, साउथ किधर है, और वहाँ से वो ईस्ट वेस्ट का अपना डायरेक्शन का पता लगा लेते थे। इसके लिए एक इंपॉर्टेंट डिवाइस था। The device was very important in case of navigation, और साइंटिस्ट लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट डिवाइस था ये चीज़। तो Hans Oersted क्या कर रहे थे अपने एक्सपेरिमेंट में, अब हम उस पर बात करते हैं। तो ऑयस्टर्ड ने एक वायर लिया है, ये वायर देख सकते हो आप ए बी, और इस वायर को उन्होंने एक बैटरी से कनेक्ट किया है, ठीक है। यहाँ पर स्विच भी है, की जिसे की कहते हैं स्विच, वो भी है, ओके। ये वायर का जो डायरेक्शन है ये नॉर्थ डायरेक्शन है और ये साउथ डायरेक्शन है, यानी नॉर्थ साउथ में उन्होंने ये वायर को प्लेस किया है, बराबर। वो हमारे अंडरस्टैंडिंग के लिए हमने लिया। और बाजू में उन्होंने अपना कंपास रख दिया, जो प्लॉटिंग कंपास होता है, कंपास, मैग्नेटिक कंपास, उन्होंने वहाँ पर रख दिया। अब रखने के बाद देख रहे हो आप जो डायरेक्शन है नॉर्थ साउथ दिख रहा है, नॉर्थ की तरफ पॉइंट कर रहा है पॉइंटर, तो ऐसे ही हर कंपास पॉइंट करता है, नॉर्थ इधर है, it always point towards north. तो अब बताओ ए बी में करंट कैसे बहेगा, बराबर। करंट इलेक्ट्रिसिटी तो आपने किया है ना, तो ए बी में करंट कैसे बहेगा, ध्यान से देखो और बताओ। हाँ, क्या होगा, ए बी में करंट ही नहीं बहेगा, there will be no flow of current in this case, in figure A there will be no current flowing because the switch is not connected, की ऑन ही नहीं हुआ है, स्विच को ऑन ही हमने नहीं किया है, समझ में आया। तो जब तक स्विच ऑन नहीं होगा, जब तक कनेक्शन कंप्लीट नहीं होगा, तब तक करंट बहेगा नहीं। तो जब करंट नहीं बह रहा था वायर से, तो हमारा जो कंपास का डायरेक्शन था वो नॉर्थ साउथ था, विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, कोई डिस्टर्बेंस नहीं था, और वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में आराम से वो रेस्ट कर रहा था, बराबर। कब ऐसा कब हो रहा था, जब करंट फ्लो नहीं हो रहा था तब हो रहा था, बराबर। तो स्विच कनेक्टेड नहीं है तो there will be no flow of current, और जब करंट का फ्लो नहीं होगा तो इस कंपास पर कोई भी असर नहीं पड़ा। अब ऑयस्टर्ड ने क्या कर दिया, स्विच को ऑन कर दिया। तो बताओ इसमें करंट कैसे बहेगा? हाँ बताओ करंट कैसे बहता है? What is direction of conventional current? It is from positive to negative, so direction of current will be in this direction, from positive, या वायर में कहाँ से होगा? वायर में होगा ए टू बी। करंट का डायरेक्शन वायर में कहाँ होगा? A to be.
तो इस तरह से करंट इसमें फ्लो होगा। तो जैसे ही करंट बाहर बह रहा है, can you see the flow of current? तो करंट बह रहा है A to B, the current is flowing from A to B. तो जैसे ही current A to B flow हुआ, ये जो कंपास था वही केस है वो, ये कंपास में डिफ्लेक्शन दिखा, दिख रहा है कंपास में डिफ्लेक्शन दिखा। क्या हो गया डिफ्लेक्शन? जैसे ये केस है वो केस के हिसाब से ये नॉर्थ है, बराबर, और मैग्नेटिक नीडल किस तरफ शिफ्ट हुआ है, किस तरफ डिफ्लेक्ट हुआ है, तो it has deflected towards the right hand side of north, ठीक है, towards the right hand side of north इसका डिफ्लेक्शन हुआ है। एम आई राइट? तो ये डिफ्लेक्ट हो गया कब? जब करंट बहा तो, when there was flow of current there was deflection. Hans Oersted ये देख के एकदम सरप्राइज हो गए। उन्हें पता था भाई ये कुछ और नहीं है, मैग्नेट है। जब इसके बाजू में कोई मैग्नेट आएगा तभी ये डिफ्लेक्ट करना चालू करता है। It start deflecting only when there is some magnet around it. तो उन्होंने चेक किया आजू बाजू एक कहीं पर मैग्नेट है क्या, तो देखा कि कोई मैग्नेट नहीं है। There was no magnet anywhere around the experiment setup. तो उनकी क्यूरियोसिटी जो थी ना वो और, अ, क्यूरियस, अ, क्यूरियस हो गए जानने के लिए कि भाई ऐसा हुआ क्यों। तो नेक्स्ट टाइम उन्होंने ना करंट का डायरेक्शन चेंज कर दिया, उन्होंने करंट का डायरेक्शन चेंज कर दिया। तो ये प्लस का इधर आ जाएगा, माइनस उधर चला जाएगा। तो करंट अब कहाँ से बहेगा? B to A. Now current will go from B to A. तो जब करंट बी टू ए जा रहा था, when the direction of current was, current का डायरेक्शन क्या था? बी टू ए। तब उन्होंने जब डिफ्लेक्शन देखा किसके अंदर? अपने कंपास के अंदर, ये नॉर्थ डायरेक्शन ये साउथ डायरेक्शन, वो कुछ इस तरह था। कैसा ये? ये पहले वाले का उल्टा। तो when the direction of current, current का डायरेक्शन ऐसा था, बी टू ए था, तो deflection in the compass was opposite to what has happened in the previous case. ठीक है, और ऑयस्टर्ट को ये देख के बहुत मज़ा आने लगा और वो हर एक पहलू, all the trials he tried, क्या करने का, ये एक्सपेरिमेंट को समझने का, और उन्हें रिजल्ट मिलने लगे। He started getting result and from all this result he tried one more time. उन्होंने क्या किया, वापस से करंट को बंद कर दिया। जैसे ही करंट को बंद किया वापस से केस ही आ गया। करंट चालू किया A to B, deflection to the north, to the right of north. Current चालू किया बी टू ए, करंट का direction, deflection to the left of north. समझ में आ रहा है? तो इस तरह से डिफ्लेक्शन चेंज होने लगे और जैसे ही करंट बंद किया उन्होंने, ये वापस से आके नॉर्थ साउथ खड़ा हो गया।
अब यहाँ से हैंस ओर्स्टेड को एक चीज़ बहुत क्लियर हो गया कि भाई जब भी करंट बहता है किसी कंडक्टर से तो आसपास वो क्या प्रोड्यूस करता है, वो एक फील्ड प्रोड्यूस करता है। और वो फील्ड क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है। क्यों मैग्नेटिक फील्ड बोला उन्होंने? क्योंकि वो एक ऑलरेडी जो मैग्नेट था उस मैग्नेट को डिफ्लेक्ट कर रहा था। तो 110% एक मैग्नेटिक फील्ड ही मैग्नेटिक दूसरे मैग्नेटिक फील्ड को डिफ्लेक्ट कर सकता है, ये हमें पता है। One magnetic field can deflect another magnetic field, we know this. तो ये भी जो करंट से मैग्नेटिक फील्ड आ रहा था, जो कंपास को डिफ्लेक्ट कर रहा था, वो भी क्या होगा, एक मैग्नेटिक फील्ड होगा। And from here Hans Oersted ने प्रूफ कर दिया कि भाई जब भी करंट बहता है, कहाँ से करंट बहता है, कंडक्टर से पास होता है करंट, तो आसपास कौन आता है, आसपास आता है magnetic field. This was clear. आगे हम बात करेंगे कि ओर्स्टेड के पास, और इन्होंने इसे बोल दिया, ये बोलने से काम नहीं हो गया, he needed to prove this, because हमने प्रीवियस चैप्टर में क्या देखा, प्रीवियस वीडियो में क्या देखा, हमने देखा कि भाई मैग्नेट होता है तो मैग्नेट के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड कैसा है वो हमने देखा। पर ओर्स्टेड ने बोला है अगर कि करंट कैरिंग कंडक्टर, जिस कंडक्टर से करंट बहता है वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, तो ओर्स्टेड भाई तुमको बताना पड़ेगा कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसा होगा, मैग्नेटिक फील्ड का नेचर कैसा होगा, क्या वो नॉर्थ से स्टार्ट करेगा साउथ पर एंड करेगा, मतलब ये सब हमने देखा ना पिछले प्रॉपर्टीज में, पिछले वीडियो में, ठीक है। क्या वो क्लोज कंटिन्यूअस कर्व्स होंगे, कैसे होंगे, उसके बारे में बताना पड़ेगा। तो आप सिर्फ ये मत बोलो कि current carrying conductor magnetic field produce करता है, आपको ये भी बताना पड़ेगा कि वो फील्ड का नेचर क्या है, वो फील्ड का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, वो फील्ड की प्रॉपर्टीज़ क्या है, और वो फील्ड को अगर बढ़ाना है, if you want to increase the effect of the field, तो क्या-क्या करना पड़ेगा, ये सब बताना पड़ेगा तुमको, बराबर। तो ओर्स्टेड के ऊपर बहुत सारा भार आ गया, बहुत सारा उनके ऊपर वजन आ गया कि अरे यार अब एक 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 चीज़ मैं कैसे करूँगा। But dear students, Hans Oersted was a man of very strong determination. He was determined. उन्होंने हार नहीं मानी, बराबर। ये एक्सपेरिमेंट का एक, एक डिस्कवरी हो सकता है, मतलब this experiment may be a discovery, ये इंटेंशनली उन्होंने नहीं परफॉर्म किया हो, लेकिन इसके बाद से जो भी उन्होंने इसके प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताया, बराबर, जो भी, अ, उनके लोग उनके जो साथ थे उन्होंने स्टडी किया, वो सब एक छोटा सा डिस्कवरी नहीं था, बट वो पूरा का पूरा उन्होंने डिटेल में स्टडी करके, एक्सपेरिमेंट करके फाइंड आउट किया कि बाकी प्रॉपर्टीज़ कैसे हो सकते हैं, बराबर। तो आगे का topic और भी इंटरेस्टिंग है, तो होपफुली आपको Hans Oersted का एक्सपेरिमेंट छोटा सा समझ में आ गया होगा, ठीक है। अ, अब यहाँ से Hans Oersted ने क्या-क्या कंक्लूड कर दिया मैं जरा लिख देता हूँ, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कंक्लूड क्या हुआ है, ठीक है। समझ तो गए हो आप, you have understood the experiment, लेकिन कंक्लूड क्या-क्या हुआ है वो लिखना पड़ेगा। सो, हम ये बोल सकते हैं कि the deflection, the deflection of compass needle, ये कंपास का नीडल है और इसका deflection by the current, by the current carrying wire, by the current carrying wire in the above experiment shows that uh, electric current produces magnetic field around it. ठीक है, तो भाई जो डिफ्लेक्शन मिला दिखा, किसको दिखा? Hans Oersted को जो डिफ्लेक्शन दिखा, किसकी वजह से डिफ्लेक्शन दिखा? Current carrying conductor, current carrying conductor की वजह से जो Oersted को डिफ्लेक्शन दिखा, उस डिफ्लेक्शन ने ये कंफर्म कर दिया, ये क्लियर कर दिया कि electric current produces magnetic field around it. तो ये बात आपको इस वीडियो से जानना है, ठीक है। और, और हम यहाँ से और क्या बात कर सकते हैं, तो ये जान लो भाई, जब when there was no current there was no deflection, when the current was from A to B deflection, मतलब ये ऐसा नहीं होगा कि ए टू बी में वो राइट ऑफ नॉर्थ होगा, लेकिन एक मान लिया गया है ए टू बी में अगर राइट ऑफ नॉर्थ है तो बी टू ए जब करंट होगा तो ये उसका उल्टा होगा, ये क्या हो जाएगा, left of, left of north हो जाएगा, ठीक है। No current no deflection, current one direction deflection one sided, current का direction change deflection other sided, बस ये जानना है हमें। फिर बच्चा इसका तुम आज के टाइम पे एप्लीकेशन कहाँ कर सकते हो, बराबर। तो मान लिया कि हमने एक पुराना घर खरीदा, तो जब हमने पुराना घर खरीदा तो, अ, पुराना घर है तो पुराना उसका अंदर कंसील्ड वायरिंग होंगे, दीवार के अंदर वायरिंग होता है, उसको हम बोलते हैं कंसील्ड वायरिंग। क्या बोलते हैं उसको हम लोग? कंसील्ड वायरिंग बोलते हैं।
तो बच्चों अगर वायरिंग कंसील्ड हुआ किसके अंदर, दीवार के अंदर, पता है, तो पता चलेगा नहीं भाई कि कहाँ कहाँ पर वो वायर है, कहाँ कहाँ पर तार है, कुछ मालूम नहीं पड़ रहा है। तो आप क्या करो, आप ले लो एक मैग्नेटिक कंपास और वो कंपास को दीवार पर रख दो, घर के सारे स्विच ऑन कर दो। जब सारे स्विच ऑन करोगे तो जहाँ जहाँ वायर होगा वहाँ वहाँ क्या बहेगा, करंट फ्लो होगा। अब आप कंपास लेके दीवार पर रख दो और दीवार के चारों साइड उसको मूव करो, ठीक है। या यहाँ पर रखा, देखा कि उसके पॉइंटर में there is no deflection, no deflection मतलब यहाँ पर वायर नहीं है। यहाँ पर रखा दीवार पर, देखा नो डिफ्लेक्शन यानी यहाँ पर करंट वायर नहीं है। यहाँ पर रखा, डिफ्लेक्शन दिखा, हाँ दिखा, डिफ्लेक्शन दिखा, यानी यहाँ पर वायर हो सकता है, यानी है, हो सकता क्या है, है ही, समझ में आया। तो इसका हम प्रैक्टिकल एप्लीकेशन कर सकते हैं ऐसे। अगर मैग्नेटिक कंपास जहाँ रखा दीवार पर, तो ये आपको मालूम पड़ जाएगा भाई दीवार पर वहाँ पर वायरिंग है कि नहीं है। बारिश का टाइम है बच्चों, तो बारिश के टाइम पर पता है बहुत सारे दीवारें गीला होती है, इट गेट्स वेट, बराबर। अगर हमारा बिल्डिंग का, अ, सिस्टम बराबर नहीं है तो दीवार जो है ना वो थोड़ा वेट हो जाता है, और कभी-कभी वेट दीवार से हमें लगता है शॉक, ठीक है। अगर अर्थिंग प्रो-, अर्थिंग प्रॉपर नहीं हुआ तो हमें लग जाएगा शॉक। तो ये पता करना है भाई जो दीवार गीला हो रहा है उसमें कोई वायरिंग है कि नहीं, अगर ये पता करना है, आपको पता नहीं है, तब आप किसका हेल्प ले सकते हो, एक मैग्नेटिक कंपास को दीवार पर रख दो। अगर आपका कंपास का नीडल नॉर्थ साउथ को छोड़ के डिफ्लेक्ट हो रहा है, अगर नॉर्थ साउथ में नहीं है उसके छोड़ के डिफ्लेक्ट हो रहा है, तो आप समझ जाओ कि दी-, उस दीवार में वायर है और उस दीवार के वायर को आपको चेंज करना पड़ेगा या हटाना पड़ेगा ताकि आपको फ्यूचर में शॉक ना लगे, ठीक है। तो ये आपका एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हो गया। अब आगे चैप्टर में हम क्या करने वाले हैं बच्चों, तो हैंस ओइस्टेड का एक्सपेरिमेंट यहाँ पर एंड नहीं हुआ। लोगों ने उन्हें बहुत सारे सवाल पूछे, बोले ओइस्टेड भाई आप ये बताओ कि ये मैग्नेटिक फील्ड जो आएगा करंट कैरिंग कंडक्टर करेगा वो कैसा होगा, क्योंकि magnetic field of bar magnet, horseshoe magnet ये लोग जानते थे, वो तो मैग्नेट था ना, तो मैग्नेट का मैग्नेटिक फील्ड लोग जानते थे और हमने भी सेकंड वीडियो में देखा वो कैसा होता है। लेकिन लोगों ने पूछा भाई Hans Oersted current carrying conductor इसका मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा, ये आप जरा बताओगे। और लोगों ने उनको सवाल भी पूछा, तो उन्होंने पूछा भाई किसके अराउंड जानना है, तो बोला चलो तुम एक काम करो, तुम बता दो कि स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर होगा जैसा ये वाला केस है, बराबर, तो इसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा वो बताओ। दूसरा अगर सर्कुलर लूप होगा, लूप सर्कुलर होगा सर्कुलर में, तो उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा वो बताओ। तीसरा अगर सोलिनॉइड होगा तो सोलिनॉइड में क्या होता है, एक ऐसा कोर होता है बेटा, कोर, और इसके ऊपर वायर बहुत सारा लपेटा होता है, बहुत सारा वायर लपेटा होता है, बाहर निकालो कैसे दिखेगा, ये स्प्रिंग की तरह दिखे ना, स्प्रिंग की तरह, स्पाइरल, एक स्पाइरल की तरह, हाँ, तो वो होता है सोलिनॉइड। तो बोला भाई तब ये बताओ कि सोलिनॉइड के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा, ये तीन चीज़ के अराउंड बताओ मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा। और अगर मुझे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन किसी भी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसा है, जैसे हमने बोला ना, हमने तो ये गेस किया ए टू बी जा रहा है तो right of north, B to A जा रहा है तो साउथ ऑफ नॉर्थ। अभी कितना गेस करेंगे हम लोग? तो इसके लिए भी बताओ कि कहीं पर भी मुझे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन फाइंड करना है तो मुझे कौन सा रूल अप्लाई करना पड़ेगा, तो ये रूल भी बताओ। तो भाई ऑयस्टर के पास बहुत सारे काम आ गए और हमारे पास भी काम है, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो बना के आपको समझा सके कि हैंस ओर्स्टेड ने एक एक क्वेश्चन का जवाब कैसे दिया। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट वीडियो में आपको ओर्स्टेड से पूछे गए सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। So hopefully you like it. If you like the video do not forget to comment, अच्छा कमेंट, और यस कोई सजेशन है तो you can give. Okay, thank you.